Drishti IAS के डेली करंट न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। डेली करंट न्यूज में चर्चा का विषय है Eni अंतर्राष्ट्रीय अवार्ड 2020। भारत रत्न प्रोफेसर CNR Rao को अंतर्राष्ट्रीय Eni Award 2020 के लिए चुना गया है। यह पुरस्कार उन्हें अक्टूबर 2021 को रोम में आयोजित होने वाले एक आधिकारिक समारोह के दौरान दिया जाएगा, जिसमें इतालवी गणराज्य के राष्ट्रपति सर्जियो मैटरेला भी शामिल होंगे। Eni award को energy frontiers award, energy transition award और एडवांस्ड एनवायरमेंटल सॉल्यूशंस अवार्ड की तीन प्रमुख श्रेणियों में बांटा गया है। प्रोफेसर राव को एनर्जी फ्रंटियर्स अवार्ड की श्रेणी में Eni पुरस्कार दिया जाएगा। Eni award को ऊर्जा अनुसंधान क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार भी माना जाता है। प्रोफेसर राव हाइड्रोजन ऊर्जा पर काम कर रहे हैं, जिसे पूरी मानव जाति के लाभ के लिए एकमात्र ऊर्जा स्रोत के रूप में देखा जा रहा है। उनके कार्य के मुख्य विषयों में हाइड्रोजन का भंडारण, हाइड्रोजन का फोटोकेमिकल और इलेक्ट्रोकेमिकल उत्पादन, हाइड्रोजन का सौर उत्पादन और गैर धातु कैटालिसिस शामिल है। प्रोफेसर राव को यह अवार्ड एनर्जी एप्लीकेशंस और ग्रीन हाइड्रोजन प्रोडक्शन के लिए metal oxide, carbon nanotubes, two dimensional system, graphene, bionitrogen carbon hybrid materials इत्यादि पर किए गए कार्यों के लिए दिया जा रहा है। Energy transition award David T Allen को, जबकि advanced environmental solutions award Jürgen Caro और जॉर्ग कारगर को दिया गया है। Eni award का उद्देश्य ऊर्जा स्रोतों के बेहतर उपयोग को बढ़ावा देना और शोधकर्ताओं की नई पीढ़ियों को उनके कार्य के लिए प्रोत्साहित करना है। इस अवार्ड के तहत नकद पुरस्कार और विशेष रूप से ढाला गया स्वर्ण पदक शामिल है।